नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीजित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों बालों को तूटने और ज़रने से बचाएगा कड़ी पत्ता आज का हमारा यह टॉपिक है दोस्तों लाप पहुचाते हैं करी के पत्ते करी पत्तों में बहुत मात्रा में प्रोटीन और बीटा के रोटीन होता है दोस्तों जो बालों को शति ग्रस्त होने से रोकने के साथ ही बालों को पतला होने से रोकने में मदद करता है यह बालों के रूम को नया जीवन परदान करता है हमें इसका उप्योग सबजियों के साथ करना चाहिए दोस्तों जो कि बहुत ही गुरकारी होता है यह बालों के शौफ्ट वह बाल जो सर से थोड़ा उपर होते हैं उनको मजबूती परदान करता है जरूरत से ज़्यादा केमिकल का इस्तिमाल और प्रदूशन की वजह से बालों को काफी नुकसान होता है करी पत्ता में वो वो सारे पोशक तत्थ तो पा Заाए जाते हैं दोस्तों जो बालों को स्वस्त रखते हैं करी पत्तों को पीस कर इसका लेप बना लें फिर इसे सीधे बालों की जड़ों में लगाएं या आप करीपत्ते को खा भी सकते हैं अगर आपको इसके कड़वे स्वाद से कोई परिशानी नहीं है तो इससे आपके बाल काले, लंबे और घने हो जाएंगे साथ ही बालों की जड़ें भी मजबूत होंगी दोस्तों करीपत्ता में विटामिन B, विटामिन B3, B9 और C होता है इसके अलावा इसमें आईरन, कैल्शियम और फासफोरस होते हैं इसके रोजाना सिवन से आपके बाल काले, लंबे और घने होने लगेंगे दोस्तों यहीं न करीपत्ते का एक गुच्छा लेकर उसे साफ पानी से धोलें और सूरज की धूप में तब तक सुखा लें जब तक यह सूख कर कड़ा ना हो जाए, फिर इसे पावडर के रोप में पीस लें, अब 200 एमेल नारियल के तेल में या फिर जैतून के तेल में लगभग 4-5 चमच करीपत्ती मिक्स करके उभाल लें, दो मिनट के बाद आज बंद करके तेल को ठंधा होने के लिए रख दें, तेल को चान कर किसी एयर टाइट शीशी में भर कर रख लें दोस्तों, करीपत्ते लें और इसे पीस कर इसका पेश्ट भना लें, अब इसमें थोड़ा दही मिला और इसे अपने बालों पर लगाएं, इस मिश्रन को बालों में 20-25 मिनट के लिए छोड़ दें, फिर शैम्पू से बालों को धोलें, इससे आपके बाल काले और घाने हो जाएंगे दोस्तों, करीपत्ते को पानी में उबाल लें, अब इसमें एक निम्भू निचोड़ ले और चीनी मिलाएं, एक हफ़ते तक इसे पीएं, यह आपके बालों को लंबा, घाना और सफेद होने से बचाएगा, यही नहीं, यह आपके पाचन तंतर के लिए भी काफी फायदिमंद होता है दोस्तों, आधा कप करीपत्ते को दही के साथ पीस लें, वो उस मिश्रा को अ आहार के साथ करीपत्तों का भी सिवन करना चाहिए, यह बहुत ही गुणकारी होता है दोस्तों, तनाव, शराब पीने, सिगरेट पीने, आयू, आनवन शित्ता के कारण समय से पहले काफी लोगों के बाल सफेद हो जाते हैं, करीपत्तों में विटामिन B होता है, जो बालो उनका प्राकरितिक रान फिर से ले आता है दोस्तों, तो देखा दोस्तों, आज हम आप सभी के लिए वो और शद ही लेकर को आए थे, जिसके माध्हम से आप अपने होईट होते बालों को भी बलैक बना सकते हैं आप दोस्तों, तो अगली बार हम आप सभी से जुडेंगे कुछ एक और महत्वपून जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों अगर हमारा वियो अच्छा लगता है दोस्तों तो चैनल को आप सबस्क्राइब कर सकते हैं ताकि आगे से आप हमारी नई जानकारियों को सबसे पहले सुन पाएंगे दोस् धन्यवाद नमस्कार दोस्तों